Hello everyone, मैं परम स्वागत करता हूं आप सबका अपने प्लेटफॉर्म BRIGHT HORIZONS पर। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि बढ़िया होंगे। जी हाँ, सही सुना आप लोगों ने, एडमिट कार्ड SSC GD के मेडिकल के एडमिट कार्ड, जिसकी नोटिफिकेशन काफ़ी देर, काफ़ी दिन पहले आ चुकी थी कि सेवनटीन से सेवनटीन जुलाई से SSC GD के मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट है। जी हाँ, उसके मेडिकल के एडमिट कार्ड आ चुके हैं। हम आ चुके हैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ से हम जाते हैं click here to requirement board, ठीक है। ये सीआरपीएफ की साइट है, सॉरी, ठीक है। आप लोगों को पता होगा कि एसएससी सिर्फ रिजल्ट जारी करने का काम करती है और फॉर्म अप्लाई करने का काम करती है। Then जो फिजिकल है और मेडिकल है वो स-, सारा क्राइटेरिया वो अलग डिपार्टमेंट को सौंप देती है, जैसे सीआरपी या बीएसएफ, ये जो रिक्रूटमेंट बोर्ड्स होते हैं, एजेंसीज होती हैं, ये हैंडल करते हैं। तो सीआरपी की ऑफिशियल साइट पे हम आते हैं, यहाँ से हमें मिल रहा है link to download admit card constable GD in central armed police force. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, then यहाँ से नीचे जाएंगे, हमारे पास ऑप्शंस आ रहे हैं registration ID, date of birth, यहाँ से भी हम डाउनलोड कर सकते हैं। अगर हमारे पास रोल नंबर है तो हम रोल नंबर या डेट ऑफ बर्थ से डाउनलोड कर सकते हैं। जहाँ हम यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, फर्स्ट फोर करैक्टर का नाम लिखेंगे, then father name और डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, हम डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से अपना नाम, पापा का नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखो, then download कर लो, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, हम इंस्ट्रक्शंस पे आते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ इंस्ट्रक्शंस। ये एक एडमिट कार्ड मैंने डाउनलोड किया हुआ है, ठीक है। तो मैंने प्राइवेसी को छुपाने के लिए मैंने, मैं नीचे सिर्फ डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस पे ले आऊँ। The call letter to appear for the detail medical examination purely provisional, ठीक है। ये चिकित्सा के तौर पे आपको लेके जाना है साथ वहाँ पे। According to the important instructions issued to the candidate published in the advertisement, advertisement, it is mandatory to the eligible candidate to bring all the relevant documents on the original DME. आप लोगों को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, सेल्फ अटेस्टेड साइन फोटोकॉपीज लेके जाना है ये साथ में, ठीक है। सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अटेस्ट होंगे, ठीक है, वो चेक किए जाएंगे। It is compulsory to bring admit card. Admit card compulsory है कि एडमिट कार्ड वहाँ पे सेंटर पे लेके जाना है, इसके बिना वो एंट्री नहीं देंगे। और जिस सेंटर का है एडमिट कार्ड उसी सेंटर पे चलेगा, ऐसा नहीं है कि एक सेंटर का है और आप दूसरे सेंटर पे चले गए हो। Candidate should bring any one of the original evidence duly affix है photograph identity such as, आपको एक वैलिड आईडी प्रूफ लेके साथ में लेके जाना है, Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID या कोई भी कॉलेज या स्कूल से इशूड आईडी कार्ड हो, पासपोर्ट हो, चलेगा, वो आपको साथ लेके जाना है। Then candidate report at the detail medical examination wise, ठीक है। आप लोग मई 2015 की गाइडलाइन देखें, उसमें 29 पॉइंट्स बताए हैं। उन 29 पॉइंट्स के अकॉर्डिंग आप लोगों को चेक किया जाएगा। मैं थोड़ी ही देर में आज शाम तक मैं वो वीडियो लेकर आता हूँ कि वो क्या 29 पॉइंट्स हैं। आप लोग प्लीज़ चैनल में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस करिएगा, ठीक है। मैं वो पॉइंट टोटली डिटेल में डिस्कस करूँगा कि वो क्या पॉइंट्स हैं, क्या कैसे कैसे आपको मेडिकल होगा और किस किस क्राइटेरिया के बेस पे आपको वो मेडिकल चेक किया जाएगा। Then नीचे चलते हैं। Candidate are advise not to carry valuable items, जैसे आईफोन, आईफोन वगैरह, लैपटॉप वगैरह वैल्यूएबल आइटम्स ना लेके जाए, अगर चोरी हो जाती है तो हमारी गारंटी नहीं है, ठीक है। Then नीचे चलते हैं। Left thumb impression of the candidate will be taken during detailed medical examination. Ensures keep and left thumb clean and clean. Her candidate का लेफ्ट थंब इंप्रेशन लगेगा वहाँ पे बायोमेट्रिक में। कोशिश ये करनी है कि आपका लेफ्ट थंब इंप्रेशन नीट और क्लीन होना चाहिए, वहाँ पे ख़राब वगैरह ना हुआ हो। अगर हुआ है तो प्लीज़ प्रिपेयर रखो। नो जर्नी फेयर, आप लोगों को कोई भी किराया वगैरह नहीं, ठीक है, पे किया जाएगा कि आप लोगों का किराया लगा है, कितना रेंट लगा है, जो भी लगा है वो आपको अपने खर्चे पे जाओगे, अपने खर्चे पे आओगे। Candidates appear in medical examination must bring 4 at least passport size photographs. कम से कम 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स मांगे हुए हैं। फोटोज लेने में कंजूसी मत करना, 5-6 लेके जाना, एक्स्ट्रा ही लेके जाना, साथ में अच्छी रहेंगी। कैंडिडेट्स अपीयरिंग, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेके जाना है आप लोगों ने। मैट्रिकुलेशन, टेंथ की मार्कशीट तो साथ में मैंडेटरी है, टेंथ की मार्कशीट लेके जाना भाई, ठीक है। टेंथ का वो है तो टेंथ की मार्कशीट लेके जाना, ट्वेल्थ की नहीं लेके जाओगे, ग्रेजुएशन की नहीं लेके जाओगे चलेगा, कोई इशू नहीं है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ठीक है, परमानेंट रेजिडेंस इसको बोलते हैं, वो साथ में लेके जाना। Then caste certificate, अगर आप लोगों को एज रिलैक्सेशन मिल रही है या किसी भी तरह की कोई भी रिजर्वेशन मिल रही है तो कास्ट सर्टिफिकेट प्लीज़ साथ में लेके जाना। Income certificate asset to the annexure 7, ठीक है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वालों के, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए अपना जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है या इकोनॉमिक सर्टिफिकेट है वो साथ में लेके जाना, ठीक है। Then नीचे चलते हैं, Certificate from the candidate who wish to avail age relaxation, ठीक है, हाइट चेस्ट अनेक्जर 9 है, जो अनेक्जर 9 का जो नोटिस है ना वो बनवा लेना, वो साथ लेके जाना। जो हाइट और चेस्ट में जिन जिन बच्चों ने रिलैक्सेशन ली है, जिनकी हाइट 170, 170 सेंटीमीटर से कम थी, ठीक है, या जिनकी चेस्ट 80 सेंटीमीटर से कम थी, 80 और 78 के बीच में थी, 80, 78 या 77 के बीच में थी, वो बच्चे अनेक्जर 9 साथ में लेके जाएगा। Then certificate of the district collector, district magistrate in respect of department applicant riot victim, ठीक है, आप अगर किसी ऐसे एरिया से हैं जहाँ पे दंगे फसाद हुए, जहाँ पे राइट्स हुए थे, ठीक है, तो वहाँ का अगर आपके पास कोई नोटिस या कुछ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का सर्टिफिकेट है वो साथ में लेके जाएगा, आपको मे भी कुछ छूट मिले, ठीक है। नेविटी आइडेंटिटी सर्टिफिकेट वेस्ट पाकिस्तानी, ठीक है, अगर आप वेस्ट पाकिस्तानी या रिफ्यूजी हैं वो उसमें आपने फिल किया, फॉर्म फिल करते समय अगर आपने लगाया हुआ है तो वो सर्टिफिकेट साथ में जरूर लेके जाना वहाँ पे रेफर के लिए, ठीक है। Certificate of the serving defence personnel format, ठीक है, अगर आप किसी डिफेंस पर्सनल से हैं, ठीक है, आप अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो अनेक्जर लेके जाना ये साथ में अनेक्सर 4, ठीक है। Undertaking the format of annexure 5 ex serviceman, ठीक है, एक्स सर्विसमैन अगर आप आर्म्ड फोर्सेस से हैं तो अनेक्सर 5 लेके जाना। Candidate fully responsible for any incident occurring during medical examination, ठीक है। डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन के अंडर अराउंड, ठीक है, अंडर अगर कोई भी इंसिडेंट हो जाता है तो कैंडिडेट अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद जिम्मेवार है, ठीक है। Ex serviceman will have to qualify in DME, ex serviceman को भी क्वालिफाई करना पड़ेगा DME। Candidate who wish to consider against vacancies reserved seek relaxation of the form of format, ठीक है। Otherwise claim the S C S T category will not be entertain in the, ठीक है। अगर कोई जो भी बच्चे कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं, एस सी एस टी या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में है, वो अपने सर्टिफिकेट साथ लेके जाना। और closing date of receipt online form 30/11/20223 से पहले के होने चाहिए जो फॉर्म, ठीक है। जो अब वो जो हैं आपके सर्टिफिकेट हैं वो इससे पहले के होने चाहिए, इसके बाद के नहीं होंगे, जो क्रूशियल डेट है, ठीक है। इससे बाद के वो नहीं चलेंगे, इससे बाद पहले के होने चाहिए। और आप लोगों को जो भी मिली है, ठीक है, रिलैक्सेशन वगैरह मिली है तो वो आप लोगों को मिल सकेगी। Then candidates that may permanently debarred from the examination conducted by the commission in case of fraudulently claim SC ex serviceman X, ठीक है। आप लोगों के ऊपर फ्रॉड का क्लेम डाल दिया जाएगा अगर कोई बच्चा S C S T O B C E W S या एक्स सर्विसमैन वहाँ पे फिल कर चुका है, बाद में उसके पास वो डॉक्यूमेंट ना मिले या वो ओपन कैटेगरी का जनरल का हो, ठीक है, तो आप लोगों के ऊपर फ्रॉड का क्लेम कर दिया जाएगा। Candidates are advise not to use any type of drugs qualifying DME, ठीक है, किसी भी तरह का कोई भी ड्रग या नशीला पदार्थ नहीं करना। Then no change of DME centre date will be entertain from the candidate, ठीक है, कैंडिडेट के कहने पर कोई भी डेट मेडिकल की चेंज नहीं की जाएगी। देन इसके साथ हाँ जो कोविड सर्टिफिकेट है, देन फिनिश, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता दिए हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने हैं, ठीक है। टाइम क्या है, ठीक है, रिपोर्टिंग टाइम 6:30 बजे का टाइम है, ठीक है। तो कोशिश ये करना है कि पहले ही पहुंच जाना, मिनिमम आधा घंटे पहले पहुंच जाना, ठीक है। And wish you best of the luck, ठीक है, थैंक यू। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग यूनिफॉर्म पहनें।